नमस्कार मैं रितिका आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूं सेव एको और्गानिक ट्राइबिट लिमिटेट के यूट्व चैनल में अभी तक हमने खेती की बारे में बात की मिट्टी को उपजाओ बनाने के बारे में बात की फिर बीज रोपन से पहले क्या-क्या हम आज हम बात करेंगे फंगल इंफेक्षिन के कारण हमारे पोधों को नुकसान होता है यह आप सभी जांते हैं उनके पत्ते पीले पड़ जाते हैं पैदावार भी बहुत कम हो जाता है कभी कभी प्लांट्स जो है वो सूख जाते हैं और फंगर इंफेक्शन को रोप पाना बहुत ही मुश्कीर है इसे हम रोप नहीं सकते हैं क्योंकि इसके फैलने के बहुत सारे रीजन होते हैं जिन टूल्स का हम इस्तेमाल करते हैं खेती में उससे भी फैल सकता है जो हमारे मज़दूर खेतों में काम करते हैं उससे भी फैल सकता है जो हम पानी का चिरकाव करते हैं पौधों पे उससे भी फैल सकता है फंगल इंफेक्शन से छुटकारा पाने के दो ही तरीके हैं या तो फंगल इंफेक्शन के फैलने से पहले सचीत रहे या फिर फंगल इंफेक्शन फैलने के बाद उसे छुटकारा पाने का उपाई कीजे इन दोनों ही कंडिशन में आप Go Fungus Magic का इस्तिमाल कर सकते हैं जो कि सेव इको और्गैनिक द्वारा बनाई गई एक और्गैनिक प्रोड़क्ट है Go Fungus Magic एक और्गैनिक प्रोड़क्ट है जो नीम, R&D और करंज जैसे और्गैनिक पदार्थों से बना हुआ है Go Fungus Magic की मदद से हमारी भूमी की उर्जा शक्ती और उपजावपन बनी रहती है अब हम जानते हैं कि Go Fungus Magic का इस्तिमाल कैसे करें Go Fungus Magic लीक्विट फॉर्म में आता है एक से दो एमेल प्रती लीटर पानी इटमिन्स की एक से दो एमेल एक लीटर पानी में अच्छी तरह से मिलाकर पॉधों पर इसका शिरकाव कर सकते हैं इसका इस्तिमाल करने का दूसरा तरीका ये भी है कि खेतों में जो ताई से पहले 100 एमेल गोफंगस मैजीक जानवर के गोवर्ट या किसी भी और्गानिक खाथ में मिलाकर हमारे भूमी में एक एकर में मिला सकते हैं इटमिन्स की 100 एमेल प्रती एकर हम इसे यूज़ कर सकते हैं गोफंगस मैजीक के बहुत से फायदे आपको देखने को मिलेगे जिससे की हमारी मिट्टी जो होथी है, हमारी जो खेत होते हैं, वो दूसरे फसल लगाने के लिए पहले से ही तयार हो जाते है वो fungus magic का इस्तेमाल करने से जो अभी हमारा फसल तयार हुआ है वो कट चुका है उसके बाद की जो मिट्टी होती है जिसमें कि हमें बहुत सारे हाथ दालना पड़ता है वो जरुत आपको लगी पड़ेगी इसमें क्योंकि हमारा जो खेत है वो अल्रेडी पहले से ही प्रिपेर रहता है नेक्स्ट फसल के लिए नेक्स्ट पैदावार के लिए तो इसी तरह हमारे खेतों के साथ साथ हमारे पड़या वरन हमारे जानवर और हमारी स्वस्ता बनी रहती है अगर वो fungus magic से रिलेटेड या फिर इ यानि फेस्बूक और इंस्टा यानि इंस्टाग्राम के लिंक दिये गए हैं जहां पे आप फॉलो कर सकते हैं अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आया हो तो इससे लाइक करें जादस जदर शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना आप बिल्कुल न बुले, दाले बाइ